सवाल गोत्र शब्द पहली बार प्रयुक्त हुआ है। A Atharvaveda, B Rigveda, C Samaveda, D Yajurveda. सही उत्तर है बी ऋग्वेद। सवाल प्रारंभिक वैदिक आर्यों का धर्म मुख्य रूप से था। ए भक्ति, बी छवि पूजा और यज्ञ, सी प्रकृति और यज्ञों की पूजा, डी प्रकृति और भक्ति की पूजा। सही उत्तर है सी प्रकृति और यज्ञों की पूजा। सवाल ऋग्वैदिक काल में लोग मुख्यतः किसमें विश्वास करते थे? ए मूर्ति पूजा, बी एक भगवान विश्वास, सी देवी पूजा, डी बलिदान और अनुष्ठान। सही उत्तर है डी बलिदान और अनुष्ठान। सवाल दस राजाओं का प्रसिद्ध युद्ध नदी के तट पर लड़ा गया था। A Ganga, B Brahmaputra, C Kaveri, D Parushni. सही उत्तर है द परुष्णी। सवाल ऋग्वेद में वर्णित दस राजाओं का प्रसिद्ध युद्ध किसके तट पर लड़ा गया था? A Parushni, B Saraswati, C Vipasa, D Asikni. सही उत्तर है ए परुष्णी। सवाल निम्नलिखित में से किस नदी को ऋग्वेद में मातेतमा, देवितामा और नादितामा कहा गया है? A Sindhu, B Saraswati, C Vitasta, D Yamuna. सही उत्तर है बी सरस्वती। सवाल उस जनजाति का नाम बताइए जो ऋग्वेद आर्यों के पंचन से संबंधित नहीं है। A Yadu, B Puru, ग तुर्फसा, डी कीकट। सही उत्तर है डी कीकट। सवाल प्राचीन काल में आर्यों की मुख्य आजीविका थी। ए कृषि, बी शिकार, सी कला शिल्प, डी व्यापार।
सही उत्तर है बी शिकार। सवाल ऋग्वेद में वर्णित यव शब्द किस कृषि उत्पाद के लिए प्रयुक्त होता है? ए जौ, बी ग्राम, सी चावल, डी गेहूं। सही उत्तर है ए जौ। सवैदिक युग में प्रचलित शासन प्रणाली थी। ए निरंकुश, बी लोकतांत्रिक, सी गणराज्य, डी अवरोही राजशाही। सही उत्तर है डी अवरोही राजशाही।